फ्रेंड्स, अगर आप सिविल इंजीनियर हो और आप चाहते हो कि टाटा सापूजी हो गई, एफकॉन्स हो गया, एल हो गई, Larsen and Toubro, JMC projects हो गए, रिलायंस हो गया, ऐसे ही बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां जहां पे आप चाहते हो कि काम करना, तो एक स्किल तो आप समझ लो कि आप लोग के लिए बहुत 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 ज़रूरी है और उसे आपको सीखना ही चाहिए। हाई लेवल पे जब जब आप जाओगे तो उस स्किल के बिना काम नहीं होती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ contracts and tendering की। आप किसी भी सेक्टर में जाओ, चाहे आप रेलवे सेक्टर में जाओ, चाहे आप ब्रिजेस के सेक्टर में जाओ, चाहे आप किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में जाओ, इसके बिना नहीं होती है। जैसे रेलवे को ये काम निकालता है मान लो, तो वो क्या करेगा, एक मान लीजिए मेट्रो रेल का काम आया हुआ है, ठीक है। अब गवर्नमेंट क्या कर रही है कि वो काम किसी एक क्लाइंट को देना चाहती है, तो देने के लिए आप जानते ही हो कि बिडिंग होती है। बिडिंग मतलब जैसे टाटा बिड करेगी कि हाँ ये काम मैं इतने रुपए में कर सकता हूं, एफकॉन्स हो गया, गैमन इंडिया हो गया, ये सभी बोलेगा कि मैं इस काम को इतने रुपए में कर सकता हूं। तो इसके लिए कंपनी क्या करती है, पहले टेंडर का प्रोसेस करती है, मतलब वो बताती है कि आपको जो काम यहाँ पे करना है उसमें मेरा जो रिक्वायरमेंट है काम के लिए वो ये ये चीज है, आपको इसके हिसाब से काम करना है, इस प्रपोर्शन में काम करना है, ये सब प्रोसीजर को मान के आपको यहाँ पे काम करना है। जिसको देख के, जिसको पढ़ के, जिसको देख के आप समझते हो और जो क्लाइंट होती है वो उस स्पेसिफिकेशन के अनुसार क्या करती है, रेट को कोट करती है, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस जो होता है ये होता है टेंडरिंग का प्रोसेस। जो क्लाइंट क्या करती है, रेट कोट करती है, सारे डॉक्यूमेंटेशन का जो प्रोसेस होता है, मतलब समझ गए ना, मतलब एक काम जब तक किसी को अलॉट नहीं हो जाता, समझ में, उससे पहले के जितने भी काम होते हैं उसको टेंडरिंग के प्रोसेस में रखा जाता है। और मान लीजिए कोई बिडिंग जीत गया, मतलब गवर्नमेंट एक काम को किसी को अलॉट कर रही है, मतलब वो जीत चुका है, अब मैंने मान लिया गवर्नमेंट बोल रही है कि ये काम को टाटा करने वाली है, तो उनके बीच क्या होता है कि वो कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है, और जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है तब वो कॉन्ट्रैक्ट्स के पार्ट में आ जाता है। समझ में आ गया? यानी कि बीच में जो बैठा है वो क्या है कि कॉन्ट्रैक्ट फाइनलाइजेशन, साइन हो जाना दोनों पार्टी के बीच में। जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है वो कॉन्ट्रैक्ट्स के पार्ट में आता है, बहुत सारी एग्रीमेंट, बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन है, वो सबको कंप्लीट करनी पड़ती है, और उस डॉक्यूमेंट को साइन करने से पहले का जो प्रोसेस होता है वो होता है टेंडरिंग। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही हाई लेवल का पार्ट है जो अगर आपको आता है तो आपके लिए बहुत अच्छा प्लस पॉइंट मिल सकता है। तो अगर आपको ये नहीं पता है, मैं आपको इंपॉर्टेंस बताया इसका, अब आपकी बारी है कि आपको ये चीज सीख लेना चाहिए कम से कम उम्र में ही, ताकि आपको आगे बहुत ज्यादा हेल्प करे ये चीज। तो सॉलिट्यूड education आप लोग के लिए लाया है ये कोर्स, बिल्कुल बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आप इसके लिए जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हो, क्योंकि सीखना तो आपको पड़ेगा ही, आप कहीं से भी सीखो। मैं ये नहीं बोलता हूं आपको यहीं से सीखना है, मैं ये नहीं बोलता हूं कि आपको दूसरे के पास से सीखना है।
मैं कहीं रिकमेंड नहीं करता हूं, लेकिन मैं बोलता हूं कि सही जगह से सीखिए जहां पे आपको अच्छे प्रोफेशनल सिखाते हैं। और मेरा मकसद यही रहता कि मैं आप लोग को गाइड कर पाऊं सही जगह पे सीखने के लिए। तो सॉलिट्यूड education आप लोग के लिए ये कोर्स लेके आया है, जहां पे आपको अमित सोनी सर इस कोर्स को होस्ट करने वाले हैं, वो आपको वहां पे बताने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं और बिल्कुल प्रैक्टिकल नॉलेज देने वाले हैं जो हम लोग साइट पे काम करते वक्त करवाते हैं। क्योंकि अमित सोनी सर इसमें बहुत ही प्रोफेशनल्स है और उनका एक ये स्पेशलाइजेशन रह चुका है, तो आपको वो अच्छे तरीके से गाइड कर पाएंगे, अच्छे तरीके से समझा पाएंगे। मैं आपको बोलूंगा कि बहुत ही रीजनेबल प्राइस में सॉलिट्यूड education ये कोर्स आपको करवा रहा है जस्ट एट 1999 रुपीज, ठीक है। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में ये कोर्स आपको, जो कि बहुत ही वैल्यूएबल कोर्स है, ये आपको वो करवा रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसके कोर्स कंटेंट को देख लेते हैं, ठीक है। आप कोर्स कंटेंट को देखिए, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि इसमें बहुत कुछ आपको गाइड किया जाएगा। तो इस contracts tendering एंड मैनेजमेंट के लिए अगर आप यहाँ पे एनरोल करना चाहते हो तो आज इसका लास्ट डे ऑफर है, जिसमें आपको ये मिलता है 1999 रुपीज़ में। मैंने दो दिन पहले ही वीडियो इस पे बनाया हुआ था और मैं आपको बताया था कि तीन दिन का ये ऑफर आपको मिलने वाला है और आज इसका लास्ट डे ऑफर है। तो इस ऑफर के लिए आप यहाँ पे एनरोल जल्द से जल्द जरूर कर ले। और ये contracts tendering एंड मैनेजमेंट का जो ये कोर्स है, ये वर्किंग इंजीनियर्स, फ्रीलांसर्स, फ्रेशर्स जो डिप्लोमा, बीटेक, एमटेक कर रहे हो या कॉन्ट्रैक्टर और ओनर यानी कि आप खुद का स्टार्टअप कर रहे हो, स्टार्ट करने वाले हो, ये सभी के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और स्पेशली जो कॉन्ट्रैक्टर्स ओनर्स हैं, अगर आप गवर्नमेंट प्रोजेक्ट लेना चाहते हो तो ये कोर्स तो आपको मस्ट एकदम करना ही चाहिए, क्योंकि आप लोग के लिए ये पार्ट बहुत ज़्यादा यूजफुल है और हाई पोस्ट पे जाने के लिए सभी के लिए ये कोर्स करना ही चाहिए। टॉपिक्स जो कवर की जाएगी आप वहां पे चेक कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे what is construction contracts tendering management के बारे में बताया जाएगा, फिर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो होती है कॉन्ट्रैक्ट इंजीनियर्स की उसको कवर किया जाएगा, टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट जो कि बहुत सारे हैं वो सभी चीज़ यहाँ पे कवर किए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे टेंडर के जो पार्ट्स होते हैं उसके एक्सप्लेनेशन और रिव्यूज किए जाएंगे, जैसे आर्टिकल ऑफ अग्रीमेंट हो गया, वर्क ऑर्डर है, बिल ऑफ क्वांटिटीज है, टेंडर फॉर्म्स है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, एचएससी पॉलिसीज है, ये सब। उसके बाद आइटम रेट कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, उसको कैसे कवर किया जाता है। 90% contracts in India are item rates होते हैं, ये आप सभी जानते हो, तो उसको कैसे कवर करते हैं। What is NIT in tender, what is EMD in tender, और इसी तरीके के बहुत सारे एडवांस लेवल के टॉपिक्स जो होते हैं जो आपको किसी कॉलेज में किसी स्कूल में नहीं पढ़ाए जाएंगे, ये सब आपको साइट पे काम करते हुए आता है। और बड़ी-बड़ी कंपनी में जाओगे तो ये सब के बिना आप काम कर ही नहीं पाओगे अगर आप हाई पोस्ट पे जाना चाहते हो तो। फिर ओपनिंग टेंडर प्रोसेस होती है जो कि लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 से लेके होते हुए आगे बढ़ती है, वो सभी चीज, मतलब मैं बोलूँ तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, जो कि अगर आप अपने करियर में आगे बढ़ना चाहते हो तो इस कोर्स को आपको करना ही चाहिए। इसके बाद और भी यहाँ पे टॉपिक्स आप देख सकते हो, बहुत ही डिटेल में सारे टॉपिक्स कवर किए गए हैं, आप इस सबको देख सकते हो, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसको आप स्टडी कर लेना। और इसी के साथ टॉपिक्स में यहाँ पे असाइनमेंट एंड सबलेटिंग क्लॉज हो गया, लेबर रेगुलेशंस हो गया, टर्मिनेशन और suspension of contract by owner, ये सभी चीज यहाँ पे आपका। तो इस कोर्स को करने के लिए आपको सॉलिट्यूड education के ऑफिशियल ऐप जो कि प्ले स्टोर और आईओएस स्टोर पे भी आपको मिल जाएगा, दोनों ही जगह आपको मिल जाएगा।
आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको वहाँ पे ऑफिशियल लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी जाके उनका ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ पे साइन अप करके इस कोर्स के लिए खुद को एनरोल कर सकते हो। वैसे आप जाके प्ले स्टोर पे सर्च भी करोगे सॉलिट्यूड education तो आपको ये ऑफिशियल ऐप मिल जाएगा, क्योंकि बहुत ही लवेबल ऐप है, बहुत कोई यहाँ से एनरोल करके बहुत कुछ सीख रहे हैं बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। तो इसका कोर्स फीचर्स की हम लोग यहाँ पे बात करें तो आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी मिलता है इस कोर्स का, वैलिड आईएसओ सर्टिफाइड सर्टिफिकेट मिलता है, डाउट सॉल्विंग सेशन होते हैं, प्रैक्टिकल मटेरियल आपको प्रोवाइड की जाती है यहाँ पे, साथ में यहाँ पे एक्सेल शीट फॉर्मेट वो सभी आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे और साथ ही में आपको यहाँ पे वेब एक्सेस भी मिलता है, यानी कि आप फोन के साथ साथ इसको लैपटॉप, डेस्कटॉप सभी जगह इसको, इस कोर्स को यहाँ पे आप सीख सकते हो, देख सकते हो, समझ सकते हो। तो आपको कुछ इस तरीके का सर्टिफिकेट यहाँ से मिलेगा जब आप यहाँ से सक्सेसफुली कोर्स को कंप्लीट कर लोगे, और कोई भी कंपनी इसको वेब पे चेक कर सकती है कि ये जेन्युइन है कि नहीं। तो इस contracts tendering एंड मैनेजमेंट के लिए अगर आप यहाँ पे एनरोल करना चाहते हो तो आज इसका लास्ट डे ऑफर है, जिसमें आपको ये मिलता है 1999 रुपीज़ में। मैंने दो दिन पहले ही वीडियो इस पे बनाया हुआ था और मैं आपको बताया था कि तीन दिन का ये ऑफर आपको मिलने वाला है और आज इसका लास्ट डे ऑफर है। तो इस ऑफर के लिए आप यहाँ पे एनरोल जल्द से जल्द जरूर कर ले। तो I hope इस प्राइस में कॉन्ट्रैक्ट टेंडरिंग एंड मैनेजमेंट का मुझे नहीं लगता कि कोई और इंस्टीट्यूट आपको प्रोवाइड करेगा, तो आपको ये लेना चाहिए। और मैं बोल रहा हूँ ये कोर्स सच में बहुत अच्छा है क्योंकि इसको अमित सोनी सर करवा रहे हैं, तो नो डाउट बहुत अच्छा ही रहने वाला है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।